दोस्तों कैसे हो? आज फिर मैं हाजिर हूँ एक नया वीडियो लेके जिसमें हम डिस्कस करेंगे prokaryotic cell. तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रणवीर सिंह मील एंड आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल PIONEER SCIENCES के अंदर। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं prokaryotic cell. Prokaryotic cell है वो क्या, उसके बारे में जानेंगे कि कैसी दिखाई देती है, उसके बारे में बेसिक फीचर्स क्या-क्या हैं। तो दोस्तों prokaryotic cell है उसके अंदर हम सारे के सारे जो सूक्ष्म जीव हैं उनकी स्टडी करते हैं। जो सूक्ष्म जीव हम अपनी नेक्ड आई या नग्न आंखों से नहीं देख पाते हैं, हैं जिन्हें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म या सूक्ष्म जीव कहते हैं। ये सूक्ष्म जीव एक कोशिकीय हो सकते हैं या बहुकोशिकीय भी हो सकते हैं, जो कि ज़्यादातर मर्दा, मृत पदार्थ या जंतु या जो प्लांट्स हैं, पौधे हैं, उन पे पाए जाते हैं। दोस्तों हम इन सूक्ष्म जीवों को अपनी जो नग्न आँख है या अपन डायरेक्टली जैसे फिजिकल वर्ल्ड को देखते हैं जो हमें अपनी आंखों से डायरेक्टली दिखाई देता है वैसे नहीं देख सकते। उसके लिए हमें माइक्रोस्कोप जो जनरली एक बायो की लैब में या एक बायोलॉजी की लैब में आपने देखा होगा उसको यूज़ करते हैं इनको देखने के लिए। दोस्तों prokaryotic cell है वो जनरल से दो वर्ड हैं, प्रो एंड कैरियोटिक, मतलब प्रो मीन्स प्रिमेटिव और कैरियंस मीन्स nucleus. प्रो का मतलब होता है कि जो जिस सेल में या जिस सूक्ष्म जीव में जो nucleus है वो पूरी तरीके से डेवलप ना हुआ हो या बहुत ही पुराने टाइप का हो, उसको बोलते हैं प्रिमेटिव। और कैरियंस का एक जनरल मीनिंग है, क्योंकि ये दोनों प्रो और कैरियन दोनों ही ग्रीक वर्ड हैं। इनका मतलब अल्प विकसित nucleus या पुराने टाइप का या पूर्णतः विकसित nucleus नहीं, एब्सेंट होने की वजह से इसको prokaryotic cell कहते हैं। जो prokaryotic cell की साधारणतः माइक्रोस्कोप में जो संरचना दिखाई देती है वो तो हम इजीली अपन ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ही सूक्ष्म दिखाई देती है। लेकिन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से अगर हम उसकी structure देखें तो सूक्ष्म जीवों की structure आपकी जो स्क्रीन पे दिख रही है ये एक bacteria के फॉर्म में हो सकती है, एक वायरस के फॉर्म में हो सकती है या किसी भी यूनिसेलुलर एक कोशिकीय जीव के फॉर्म में हो सकती है। वो जीवाणु हो सकता है, विषाणु हो सकता है, कवक हो सकता है या कोई शैवाल हो सकता है। दोस्तों जो एक bacteria होता है जिसकी ज़्यादातर बुक्स के अंदर या किताबों के अंदर जिसके, जिसके बारे में ज़्यादातर हमें पढ़ने को मिलता है bacteria, तो जो bacteria है वो जनरली फ्लैजिला या उसके चारों तरफ हेयर, हेयर लाइक structure पाई जाती है, जो एक बाल जैसी structure दिखाई देती है आपको स्क्रीन पे जो दिख रही है।
इस प्रकार के ज़्यादातर जो बुक्स हैं उनमें bacteria के बारे में ही डिस्कस मिलता है और ज़रूरी नहीं है कि bacteria ही प्रोकैरियोटिक होता है, और भी बहुत सारे, जैसे मैंने आपको बताया थोड़ा थोड़ी देर पहले, जीवाणु, विषाणु, कवक, शैवाल, ये सब के सब भी क्या है, prokaryotic cell है। तो जो आज के टाइम जो चल रहा है कोरोना वायरस, वो भी एक अगर देखा जाए तो एक प्रोकैरियोटिक है, या इसको हम अगर इंक्लूड करें तो ये भी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि अगर लिविंग बॉडी में हो तो ये एक लिविंग है, और अदरवाइज़ ये अगर फिजिकल सरफेस पे हो या नॉन लिविंग सरफेस पे हो तो ये एक एज ए प्रोटीन की structure है और कुछ नहीं है। तो जो कोरोना वायरस है पूरी दुनिया में हाहाकार मचा रखा है, पूरी तरह से लॉकडाउन <laughs> लगा रखा है, वो भी क्या है, छोटा सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, छोटा सा है भले ही, लेकिन दोस्तों इंसान के दिमाग से या इंसान के काबू से बाहर है ये। जो prokaryotic cell है जनरली सबसे पहले हो या आज भी हो कभी भी हो, अगर हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म की अगर सूक्ष्म जीवों की स्टडी करेंगे तो हमें एक वेल डेवलप या वेल डिफाइंड जो माइक्रोस्कोप है या लेबोरेटरी जो इक्विपमेंट्स हैं उनकी आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती होती है, उनके बगैर हम उनको नहीं देख पाते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा पैरामीटर, क्योंकि अगर हम सूक्ष्म जीवों की स्टडी कर रहे हैं तो हमें जान लेना चाहिए कि इनका जो diameter है कि ये कितने बड़े होते हैं, ये कितने छोटे हो सकते हैं, इनका व्यास कितना होता है, diameter कितना होता है, इनकी लेंथ कितनी होती है, ठीक है। तो इनके बारे में हमें जान लेना है। तो इनके बारे में मैं थोड़ा डिस्कस करूंगा। तो उस डिस्कशन से पहले हमें कुछ और यूनिट्स हैं उनको जान लेना चाहिए। जैसे ये आपको जो स्क्रीन में दिख रही है, वन मीटर बराबर हंड्रेड सेंटीमीटर, मतलब एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। ये तो आपने बचपन से पढ़ रखा होगा, या मतलब मेरा कहने का मतलब आप हम जब तीसरी चौथी क्लास में होते हैं तब भी हमें थोड़ा बहुत अपनी बुक्स के अंदर देखने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है। हंड्रेड सेंटीमीटर है वो एक हज़ार मिलीमीटर के बराबर होता है। जो एक हज़ार मिलीमीटर है वो आपके दस लाख माइक्रोमीटर के बराबर होता है, और ये दस लाख जो माइक्रोमीटर है वो दस करोड़ या एक अरब के समथिंग नैनोमीटर के बराबर होता है। मतलब कहने का मतलब यही है कि दस की घात माइनस नाइन नैनोमीटर में हम लिख सकते हैं, एक नैनोमीटर लिख सकते हैं अगर इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो। तो वन एम एम बराबर वन हंड्रेड माइक्रोमीटर। कहने का मतलब यही है, अगर हम नैनोमीटर को मीटर में लिखेंगे तो हम इस पर घातांक लगा सकते हैं। जैसे आप डायग्राम में दिख रहा है आपको एक लंबी शेरो दिख रही है, उसमें लिख रखा है टेन की माइनस नाइन घात है, वो टेंथ की घात माइनस एट है। ये सारे के सारे मीटर में लिख रखे हैं, जो कि हम इसको नैनोमीटर का रिप्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं। तो इसमें इस डायग्राम में दिखाया गया है जो एटम्स होता है, सबसे छोटी यूनिट है एटम।
जो परमाणु है, जो अणु है, वो सबसे छोटा होता है और फिर वो अणु मिलके क्या बनाते हैं, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स बनाते हैं, जैसे प्रोटीन है, वायरस है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, छोटे अणु के रूप में, जैव अणु है, इनको जैव अणु बोलते हैं हम। तो ये सारे के सारे अणु क्या होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, बहुत सूक्ष्म इकाई होती है। और ये बायोमोलिक्यूल्स या जैव अणु ही मिलके हमारी बॉडी को निर्मित करते हैं या हमारी पूरी बॉडी का निर्माण करते हैं। तो जो वायरस है उसमें प्रोटीन होती है, जाहिर सी बात है, उसमें कुछ जेनेटिक मटेरियल होता है, आरएनए हो चाहे डीएनए हो। कुछ वायरसेस के अंदर आरएनए होता है, कुछ वायरसेस के अंदर डीएनए होता है। और फिर क्या है, उससे थोड़ा बड़ा, वायरस से थोड़े बड़े क्या होते हैं, प्रोकैरियोट्स होते हैं, और प्रोकैरियोट्स से बड़े क्या होते हैं, यूकैरियोट्स होते हैं। तो ये एक पैरामीटर है दोस्तों, और कुछ नहीं है, जिसमें मैंने ये शो किया है कि सबसे छोटा जो एटम है और एटम से बड़ा फिर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और ये मॉलिक्यूल्स होते हैं, और उसके बाद वायरस और प्रोकैरियोटिक, फिर यूकैरियोटिक, यूकैरियोट्स में अपन आ जाते हैं। तो ये सब की सब सारी की सारी जो यूनिट्स हैं वो दिखा रखी है कि कितना माइक कितना माइक्रो हो सकता है, मतलब छोटा से छोटा कितना है और बड़े से बड़ा कितना हो सकता है, ये शो किया गया है, ठीक है। तो आशा करता हूँ मैं आपको ये समझ में आया होगा। तो ये पहले ज़रूरी था क्योंकि आगे जो हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो उसमें आपको ये समझ में आना ज़रूरी है। नेक्स्ट है ये जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ये देखिए तो थोड़ा सा बहुत ईजी है, ये कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है। आप जो कोने में देख रहे हो 0.1 नैनोमीटर, यह है एटम का जो साइज़ है वो है। तो एटम का साइज़ है वो 0.1 नैनोमीटर से स्टार्ट होता है। ये जो मैंने नीचे रिप्रेजेंट किया इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, कहने का मतलब ये है कि वन ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर से लेके हंड्रेड माइक्रोमीटर तक हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं और किसी अदर इक्विपमेंट से हम इसको नहीं देख सकते। जैसे अपना कोई लाइट माइक्रोस्कोप है या अपनी ह्यूमन की आई है, जो अपनी आँख है, अपनी आदमी की या इंसान की जो आँख है, उससे हम इसको नहीं देख सकते। इंसानी जो आँख है वो 10 मिलीमीटर या 10 मिलीमीटर से ऊपर की जो संरचना होती है, जैसे अपन चिकन एग है या ऑस्ट्रिच एग है, जो शुतुरमुर्ग का अंडा है, वो हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। लेकिन mitochondria, bacteria, virus, lipid, carbohydrate या कोई भी एटम है वो अपन अपनी नेकड आई से नहीं देख सकते। तो थोड़ा सा ये ग्राफिकली मैंने दिखाया है, बाकी कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है। ये समझाने की कोशिश की है कि छोटी से छोटी यूनिट कौन सी है और बड़ी से बड़ी यूनिट कौन सी है। इस अर्थ पे हम बात कर रहे हैं prokaryotic cell की। तो इस अर्थ पे जो भी एटम्स हैं उन एटम्स से मिलके बना होता है लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन जो भी है, और वो ही पूरा पूरा बॉडी बनाते हैं, जो प्रोकैरियोटिक हो चाहे यूकैरियोटिक की। तो मैंने इसको थोड़ा सा ग्राफिकली बताया, जैसे एटम सबसे छोटी structure है, उससे बड़ी फिर लिपिड या प्रोटीन कह सकते हैं अपन, जो वन नैनोमीटर से थोड़ा बड़ा है। मतलब अपन अगर इसका डिजिट देखें तो लिपिड है वो सेवेंटी नैनोमीटर तक इसका diameter होता है लिपिड का।
जैसे अपन सेल मेम्ब्रेन की बात करते हैं, कोशिका झिल्ली, जिसके अंदर क्या होता है, फॉस्फोलिपिड होता है, तो जिसका जो हेड टू टेल जो उसकी लेंथ होती है वो टू से फोर नैनोमीटर होती है। कहने का मतलब ये है कि जो लिपिड है उसकी जो structure है वो वन नैनोमीटर से बड़ी होती है। लिपिड देखो आपने देख देख रहे हो आप अपनी स्क्रीन पे कि वन नैनोमीटर से आगे लिखा हुआ है लिपिड। कहने का मतलब यही है कि वन नैनोमीटर से बड़ी structure होती है लिपिड की। अब लिपिड से थोड़ा अगर आगे चले तो फ्लू वायरस जो लिख लिख रखा है, फ्लू वायरस, फ्लू वायरस का मतलब है जैसे जुकाम वगैरह में होता है जिस वायरल इन्फेक्शन की वजह से वो वायरस, तो वो वायरस की जो संरचना होती है, जो structure होती है वो 80 से 120 मतलब 80 से 120 नैनोमीटर के समथिंग होती है। कहने का मतलब ये है कि 100 नैनोमीटर से अप्रोक्सीमेटली कम ही होती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम थोड़ा और आगे चलें तो हमारे सामने आता है bacteria और माइटोकॉन्ड्रिया। क्लोरोप्लास्ट भी ले सकते हैं अपन, इसके समथिंग ही होती है उसकी भी संरचना। तो ये सारे सारे जैसे bacteria है तो bacteria की जो संरचना होती है वो जीरो पॉइंट टू माइक्रोमीटर से लेके टू माइक्रोमीटर तक होती है। कहने का मतलब ये है कि वन माइक्रोमीटर से बड़ी होती है वो structure bacteria की। और माइटोकॉन्ड्रिया की भी क्या होती है, जीरो पॉइंट फाइव जो diameter होता है उसका, और सेवन माइक्रोमीटर लेंथ होती है उसकी, ठीक है। कहने का मतलब ये है टेन से माइक्रो टेन माइक्रोमीटर से छोटी और वन माइक्रोमीटर से बड़ी, मतलब दोनों के बीच में आता है, इंटरमीडिएट है, दोनों के बीच में वन माइक्रोमीटर से लेकर टेन माइक्रोमीटर के बीच में होती है इनकी संरचना, ठीक है। ये थोड़ा सा वैसे तो इसको लेंदी बनाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ दोस्तों मैं, थोड़ा सा इजी हो जाए आपके लिए कि कौन किसकी संरचना बढ़ते क्रम में मैं दिखा रहा हूँ आपको। जो ये आपको पोल्स दिख रहे हैं वो बढ़ते क्रम में कि सबसे छोटी संरचना, फिर उससे बड़ी संरचना, फिर उससे बड़ी संरचना, ऐसे करके, ठीक है। हम बात कर रहे हैं माइक्रो माइक्रोब्स की, छोटे छोटे अणुओं की बात कर रहे हैं, हम छोटे जीवों की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद प्लांट सेल या एनिमल सेल आता है जो कि eukaryotic cell है वैसे देखा जाए तो, और इनकी structure टेन नैनोमीटर माइक्रोमीटर है, उससे ज़्यादा होती है और हंड्रेड माइक्रोमीटर से छोटी होती है। ह्यूमन एग है उसको हम नेक्ड आई से देख सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन एग की जो होती है structure होती है वो है जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर होती है, मतलब हम इसको देख सकते हैं, ह्यूमन एग को देख सकते हैं, चिकन एग को देखते हैं अपन, बहुत बार देखा होगा। और ओस्ट्रिच एग मतलब शुतुरमुर्ग का अंडा, इस अर्थ पे सबसे बड़ी पाई जाने वाली एक कोशिका है जिसको ओस्ट्रिच एग कहते हैं या शुतुरमुर्ग का अंडा है, जिसकी जो संरचना है वो सिक्स इंच मतलब उसकी लेंथ है और पंद्रह सेंटीमीटर उसका diameter होता है और उसका जो वजन है वो वन पॉइंट फोर के जी होता है। फिर इसके आगे अपन डिस्कस करते हैं जो prokaryotic cell है वो क्या है, एक यूनिसेलुलर है, मतलब एक कोशिका, ज़्यादातर इसमें क्या है, एक कोशिकीय जो जीव हैं वो पाए जाते हैं। और ये जो prokaryotic cell है, जैसे अपन बात करें bacteria की, या कुछ साइंटिस्ट ये भी मानते हैं, जैसे उन्होंने एक हाइपोथेसिस दी थी आरएनए वर्ड, है ना, आरएनए का संसार। उनका कहने का मतलब ये था, उस थ्योरी के पीछे ये रीज़न था कि उन्होंने ये बताया अपनी रिसर्च के थ्रू कि आरएनए इस अर्थ पे सबसे पहले आया था। ठीक है, बहुत सारी थ्योरीज दी गई हैं क्योंकि उस टाइम पे कोई भी इंसान मौजूद नहीं था। जब अर्थ इवोल्व हो रही थी, पृथ्वी पे उद्भव हो रहा था जीव का, उस टाइम कोई इंसान मौजूद नहीं था दोस्तों। लेकिन ऐसा माना जाता है कि इस धरती पे सबसे पहले prokaryotic cell आई थी और उसी prokaryotic cell से इवोल्व होके eukaryotic cell बनी और डिफरेंट टाइप के जो कोशिकांग हैं, सेल ऑर्गेनल हैं, वो बने। तो सबसे पहले हम prokaryotic cell के अंदर इंक्लूड करते हैं bacteria को और उसके बाद archaea, एक साइनोबैक्टीरिया है उसको भी इंक्लूड करते हैं, लेकिन मैंने उसका जिक्र यहाँ नहीं किया, उसका डिस्कशन यहाँ नहीं करूँगा मैं। तो जो बेसिकली जो अगर आप कहें कि दो ब्रांचेज हैं इवोल्यूशन की, वो हैं प्रोकैरियोटिक और archaea. इसके अलावा जो तीसरी ब्रांच है वो है eukaryotic cell की। जो मैंने यहाँ ग्राफ में या ये जो आप पेंसिल देख रहे हो या एक ट्री ऑफ लाइफ देख रहे हो, जिसके अंदर आप तीन अलग अलग डोमेन देख रहे हो, नीचे जो देख रहे हो आप वो कॉमन एंसेस्टर का मतलब होता है एक ऐसा जीव या एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो सभी का पेरेंटल ऑर्गेनिज्म था, सभी का मतलब सभी जो भी bacteria archaea ग्रुप है या यूकैरियोट्स हैं वो सारे के सारे उस एक से ही बने हैं। ये था इसका बेसिक डिस्कशन या एक बेसिक जानकारी। ठीक है, तो इसके बाद हम डिस्कस करते हैं, सीधा सा इसके करेक्टरिस्टिक्स पे आते हैं, इसके जो मुख्य लक्षण हैं उन पे आते हैं। जो प्रोकैरियोटिक हैं, जो भी ऑर्गेनिज्म है, अगर हम इनका एग्जांपल देखें तो एक, अगर हम साधारण कोशिका, एक bacteria की कोशिका लें तो इसमें क्या होता है कि जो प्रोकैरियोट्स हैं वो जनरली जो अगर हम एग्जांपल ले रहे हैं bacteria का, तो इसमें एक जो structure आपको दिख रही है कि ये इसके जो सरफेस है उस पर जैसे फ्लैजिला है, पिलाई है, फिम्ब्री है, ऐसी स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं जो कि इसकी जो अस्तित्व है, इसकी जो लाइफ का अस्तित्व है उसके अंदर बहुत ही मुख्य रोल प्ले करते हैं, क्योंकि जो फ्लैजिला है वो इसके मूवमेंट में हेल्प करता है और जो इसके फिम्ब्री और पिलाई हैं वो क्या करते हैं, क्योंकि फिम्ब्री तो आपको पता ही है कि ये ग्राम पॉजिटिव bacteria में तो एब्सेंट होती है, ग्राम नेगेटिव bacteria में पाई जाती है, लेकिन ये भी क्या करती है, इसको सरफेस पे, किसी सरफेस पे या किसी सतह पे चिपकने में बहुत ही बड़ा रोल प्ले करती है, हेल्प करती है bacteria को। और इसकी जो चलन है, इसका मोबिलिटी है, ये जो मूवमेंट करता है उसमें भी इस पर हेल्प करती है। और जो पिलाई है वो क्या करती है, जो आप देख रहे हो structure के अंदर जो रेड structure देख रहे हो, जो फिम्ब्री से बड़ी है संरचना में, वो क्या करती है, मतलब एक तो मूवमेंट में हेल्प तो करती ही करती हैं, इनके साथ साथ bacteria के अंदर एक डिफरेंट टाइप का कॉन्जुगेशन एक टाइप होता है रिप्रोडक्शन का, उसमें भी हेल्प करती है। कॉन्जुगेशन मतलब तो होता है दो bacteria हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ चिपक के अपना जो genetic मटेरियल है उसका ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, जो कि अपन डिटेल से डिस्कशन करेंगे आगे। तो वो कॉन्जुगेशन की जो प्रोसेस है उसमें भी bacteria की जो पिलाई नामक संरचना है या जो आप रेड structure देख रहे हो इस बैक्टीरियल सेल में, वो सारी की सारी क्या काम करती है, उसको कॉन्जुगेशन या उसको चिपकने में हेल्प करती है। इसके अलावा जो फिम्ब्री है या जो फ्लेजिला है वो मूवमेंट में हेल्प करता है, और किसी भी जो सरफेस, सॉलिड सरफेस है, जैसे कोई भी दीवार है या कोई भी कहीं पे भी जो भी कोई लकड़ी है उस पर चिपकने में हेल्प करती है, ठीक है। तो ये थी इसके बारे में बेसिक जानकारी। इसके अलावा जो अपन अगर देखा जाए कि एक prokaryotic cell में मैंने सोचा कि भाई एक prokaryotic cell को ही अगर शो करेंगे तो इजी सी समझ में नहीं आएगा, तो मैंने क्या किया, एक साइड में eukaryotic cell को भी ड्रॉ किया है या लिखा है। आप दो कोशिकाएं देख रहे हैं स्क्रीन पे, दो कोशिकाएं देख रहे हैं, एक है prokaryotic cell और दूसरी eukaryotic cell. जो prokaryotic cell है उसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनल हैं वो गायब हैं, कहने का मतलब है एब्सेंट होते हैं। जैसे इसमें केंद्रक एब्सेंट होता है, nucleus एब्सेंट होता है। अच्छा, nucleus एब्सेंट होता है इसका मतलब ये नहीं है कतई कि इसमें genetic मटेरियल एब्सेंट होता है। genetic मटेरियल उपस्थित होता है, कोई दो राय नहीं, उसमें डीएनए हो चाहे वो आरएनए हो, दोनों उपस्थित होते हैं, चाहे वो prokaryotic cell है चाहे वो eukaryotic cell है। लेकिन जो genetic मटेरियल है, जो अनुवांशिक पदार्थ है, उसके चारों तरफ जो झिल्ली होती है, जिसको हम केंद्रक झिल्ली या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं, वो prokaryotic cell में एब्सेंट होती है, लेकिन eukaryotic cell में वो क्या होती है, प्रेजेंट होती है। इसके अलावा अपन देखा जाए तो जो राइबोसोम होते हैं वो भी दोनों में डिफरेंट होते हैं। prokaryotic cell में ओनली सेवेंटी एस राइबोसोम पाए जाते हैं, लेकिन eukaryotic cell में सेवेंटी एस और एटी एस दोनों टाइप के पाए जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को देखें अपन, जो नेक्स्ट सेल ऑर्गेनल है वो prokaryotic cell में एब्सेंट होता है और eukaryotic cell में प्रेजेंट होता है। जो मीजोसोम structure है वो eukaryotic cell में एब्सेंट होती है, नहीं पाई जाती है। तो यही बेसिक डिफरेंस थे। जैसे सेल वॉल है तो एनिमल सेल की बात करें तो सेल वॉल एब्सेंट होती है एनिमल सेल में, लेकिन bacteria में सेल वॉल पाई जाती है। और डिफरेंट टाइप के bacteria में डिफरेंट, जैसे ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव आपने सुना होगा, तो वो थोड़ा सा डिटेल में चले जाएंगे अपन, नहीं जाएंगे आज, फिर कभी जाएंगे। तो ये था बेसिक डिफरेंस एक प्रोकैरियोटिक एंड eukaryotic cell में। तो बहुत सारे सेल ऑर्गेनल हैं जो प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाए जाते और eukaryotic cell में बहुत सारे ऐसे सेल ऑर्गेनल हैं जो उपस्थित होते हैं। आज अपना पूरा जो एक बेसिक सा टॉपिक था prokaryotic cell. अगर किसी के माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपने दिमाग से कुछ क्वेश्चंस पुटअप किए हैं, जैसे how does a prokaryotic cell divide, मतलब एक प्रोकैरियोटिक कोशिका है वो विभाजित कैसे होती है, क्या eukaryotic कोशिका की तरह विभाजित होती है। तो उसके बारे में मैंने थोड़ा सा बताने का प्रयास किया है कि जो prokaryotic cell है उसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, कहने का मतलब होता है अलैंगिक जनन होता है।
अलैंगिक जनन क्या होता है इसका तो देखो डिटेल में तो नहीं बताऊंगा मैं अभी, लेकिन बेसिक सा बता देता हूँ कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो क्या होता है, उसमें जो क्रोमोसोम है वो इक्वल डिवाइड नहीं होते, पहली बात। दूसरी बात, उसमें जो सेल डिवीजन है वो प्रॉपर नहीं होता है। इसलिए prokaryotic cell में जो बाइनरी फ्यूजन, बाइनरी फ्यूजन का मतलब है कि कहीं से भी सेल अपने अंदर श्रिंक हो जाती है, पिचक जाती है, खा खांच बन जाती है, उस खांच के थ्रू दो कोशिकाएं, एक कोशिका दो कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है। कहने का मतलब ये है कि एक कोशिका से दो पुत्री कोशिकाओं का जनन होता है या निर्माण होता है। तो जो prokaryotic cell है उनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। और एक अनदर क्वेश्चन था, when did the prokaryotic cell evolved? Prokaryotic कोशिका कैसे इवोल्व हुई, कैसे उद्भव हुई, कैसे उत्पन्न हुई? तो अप्रोक्सीमेटली जैसे धरती थी अपनी, अर्थ थी, वो पहले एकदम से गर्म थी, फिर धीरे धीरे ठंडी हुई। ठंडी होने के बाद something something 3.5 billion year ago, मतलब 3.5 बिलियन वर्ष पहले जो prokaryotic cell थी वो बनी। फिर धीरे धीरे prokaryotic cell में म्यूटेशन कहो या कुछ चेंजेस कहो वो आते गए और वो धीरे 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 किस में कन्वर्ट होती गई, धीरे धीरे eukaryotic cells में कन्वर्ट होती गई। फिर eukaryotic cells धीरे धीरे क्या हुई, अपने आप को बहुत वेल डेवलप बनाया, बहुत ज़्यादा विकसित हुई। और आज हम बड़े बड़े प्लांट्स, बड़े बड़े ऑर्गेन एनिमल्स देखते हैं, वो सारे के सारे किससे इवोल्व हुए हैं, prokaryotic cell से इवोल्व हुए हैं, जो कि eukaryotic cell में और फिर eukaryotic cell से वेल डेवलप होते गए। तो आज ये टॉपिक था अपना prokaryotic cell. दोस्तों कैसा लगा ये आप ज़रूर बताइएगा मुझे। अब मुझे विदा दीजिएगा। जो भी आपके कमेंट, जो भी आपके कमेंट्स हैं वो मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा, जो कमेंट बॉक्स है उसमें ज़रूर लिखिएगा। तो दोस्तों धन्यवाद, आपने बड़े शिद्दत से ये मेरा वीडियो देखा।